हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। Welcome to my channel PharmaExam। दोस्तों आज के वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में हमने फार्माकोलॉजी से कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आज के वीडियो में हम Pharmaceutics से कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में आ चुकी है ऐसा कुछ क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे। हमने एक pharmacist Marathon स्टार्ट किया हुआ है, 3000 का सीरीज़ है, उसी के पार्ट है ये वीडियो। जैसे कि आप सभी को पता है उड़ीसा की एग्ज़ाम्स आ रही है, फिर jharkhand का भी एग्ज़ाम्स आ रही है, एम्स की भी एग्ज़ाम्स है, फिर अलग अलग स्टेट की अलग अलग एग्ज़ाम्स आ रही है। तो उसी के लिए हमने एक 3000 का सीरीज़ स्टार्ट किया हुआ है। अगर आप pharmacist के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो। अगर वीडियो अच्छे लगे और अगर आप pharmacist एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। क्या है, which of the following is the primary unit of weight in the of weight management measurement. Abbott system में वेट मैनेजमेंट का प्राइमरी यूनिट क्या है उसको आपको बताना है। प्राइमरी यूनिट क्या होती है वेट की in Abbott system? Grams, kilogram, pound या फिर आउंस। क्या होगी करेक्ट आंसर? आपकी आंसर क्या हो जाएगी? तो एबोरिपास सिस्टम में आपकी प्राइमरी यूनिट क्या होती है? प्राइमरी यूनिट पाउंड्स होती है। ऑप्शन सी हो जाएगी करेक्ट आंसर। पाउंड्स क्या होती है? Primary unit. Primary unit क्या है? पाउंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ना ग्राम्स होगी, ना किलोग्राम होगी, ना आउंस होगी। आंसर क्या है? पाउंड्स हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। The meaning of Latin term RX, ESIC 2016 का क्वेश्चन है। I think सभी को पता है इसका answer. Meaning of Latin term RX, RX का मतलब क्या होती है? टेक तो, when necessary, send या फिर राइट। क्या होगी करेक्ट आंसर? RX का मतलब क्या होती है? टेक तो, है ना। Option A is the correct answer. Take तो, टेक मतलब लो, है ना। ऑप्शन टेक तो is the correct answer. When necessary क्या होती है? ये SOS हो जाती है, है ना। SOS को हम क्या कहते हैं? When necessary. Send और राइट तो पता है। तो RX को क्या कहते हैं? टेक तो कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। The container used to protect the product from contamination and as well as from loss of the contents during use are called. इसको हम क्या कहते हैं? क्या बोला है? The container used to protect Product for contamination, protect बोला है, protect the product from contamination as well as loss of contents during use. तो उसको हम क्या कहेंगे? Well close container, air tight container, light resistant container या फिर मल्टीपल डोज कंटेनर। तो कॉन्टामिनेशन के से बचने के लिए कौन सी कंटेनर यूज़ किया जाता है? तो आप अगर कंटामिनेशन ऑप्शन में रहेगा तो आप आंसर क्या लगाएंगे? Well close container. Well close container is the correct answer. Option A हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगर एयर टाइट कंटेनर के बारे में बात करेगा तो उसमें आपका एटमॉस्फेयर ऐसा कुछ रहेगा या फिर मॉइस्चर कंटेंट रहेगा, ये सब एयर टाइट कंटेनर के लिए रहेगा। लाइट रेजिस्टेंट यूवी लाइट से बचाने के लिए जो कंटेनर हम यूज़ करते हैं अंबर कलर की होती है, उसी को हम लाइट रेजिस्टेंट कंटेनर करें बोलेंगे। और मल्टीपल डोजेस कंटेनर में मल्टीपल टाइप कुछ भी रहेगा तो उसको हम मल्टीपल डोजेस कंटेनर कहेंगे, मल्टीपल डोज की कंटेनर रहेगा। इसमें हमें क्या बोला है? कंटामिनेशन के लिए। तो कंटामिनेशन से बचने के लिए कौन सी कंटेनर यूज़ किया जाता है? वेल क्लोज कंटेनर यूज़ किया जाता है। Option A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following packaging material protect the drug content against the light? अभी अभी हमने बोला है अगेंस्ट the light, light से बचने के लिए कौन सी पैकेजिंग मटेरियल यूज़ किया जाता है? प्लास्टिक कंटेनर्स यूज़ किया जाता है, अंबर कलर ग्लास कंटेनर या फिर बोथ ए एंड बी। क्या होगी करेक्ट आंसर? या फिर none of the above. Light से बचने के लिए, लाइट से प्रोटेक्ट होने के लिए कौन सी कंटेनर यूज़ किया जाता है? प्लास्टिक कंटेनर यूज़ किया जाता है लाइट से बचने के लिए? नहीं, अंबर कलर, अभी हमने बोला है अंबर कलर ग्लास कंटेनर्स, ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। नो, आपको कंफ्यूज करने के लिए बहुत ए एंड बी दिया हुआ है, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आंसर क्या है? Option B, amber colour glass container. यह क्या करती है? यूवी लाइट से प्रोटेक्ट करती है, फिर लाइट से प्रोटेक्ट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। The commonly use Latin abbreviation for shake is. Shake को हम क्या कहते हैं? शेक बिफोर यूज, उसको हम लैटिन एब्रीवेशन, लैटिन में क्या कहते हैं? DSSB question 2019 का आया हुआ क्वेश्चन है। POADFT या फिर एजिट, क्या कहेंगे? शेक बिफोर यूज़ जो रहती है ना एंटासिड जेल वगैरह में, shake well before use ऐसा रहती है, तो उसको हम लैटिन में क्या कहेंगे? उसको शेक बिफोर यूज़ उसको क्या कहते हैं? एजिटा अंते उसम, एजिटा अंते उसम कहते हैं, एजिटा अंते उसम।
एजिटांतेओसम तो उसको हम शॉर्ट में क्या कहेंगे? एजिट कहेंगे, एजाइट कहेंगे। ऑप्शन डी हो जाएगी करेक्ट आंसर। अभी बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं। PO क्या होती है? PO होती है पार ओस, पार ओस होती है, जिसको हम क्या कहते हैं? बाय माउथ, बाय माउथ हो जाएगी। फिर एडी, एडी को हम क्या कहेंगे? Oris dextra, oris dextra, oris dextra कहेंगे, है ना। ए से ओरिस एंड डेक्स्ट्रा। ओरिस आपको पता है, हमने पिछले वीडियो में भी बोला था, AU होने से क्या होती है? AR होती है, है ना। ऑडिटरी नर्व से AR आती है, तो आपको कहीं पे भी AU दिया हुआ है, ऐसे कुछ लेटिन टर्म मिलेगा तो आप AR से जाएंगे, है ना। तो ओरिस डेक्स्ट्रा मीन्स क्या होती है? डेक्स्ट्रा मीन्स राइट होती है और ओरिस मीन्स AR होती है, तो इसका वो क्या हो जाएगा? Right AR। देख लेना एक बार, पूछ सकता है क्वेश्चन। और FT तो फिट पता है सभी को, लेंथ के लिए यूज़ किया जाता है, इतना फीट उतना फीट, ये है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Shake well before use, shake को हम क्या कहते हैं? एजाइट कहते हैं। ऑप्शन डी है करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखेंगे, which of the following material are used in pharmaceutical packaging. Pharmaceutical packaging में कौन सी मटेरियल यूज़ किया जाता है पैकेजिंग में? Glass, plastic, metal, all of the above. Glass, plastic, metal, all of the above. क्या होगी करेक्ट आंसर? फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग में क्या ग्लास की कंटेनर आती है? यस, डेफिनेटली आती है। क्या प्लास्टिक्स की आती है? ऑब्वियसली आती है। जो सेलाइन वगैरह आती है, है ना। मेटल के कंटेनर में आती है, आती है। ऑल ऑफ the above हो जाएगा correct answer. Option D is the correct answer. Next question देखेंगे। 1 quart is equal to, 1 quart कितना होती है? 250 ml, 500 ml, 750 ml या फिर 1000 ml। 1 quart is equal to कितने ml होती है? 1 quart is equal to 1000 ml होती है, 1000 ml होती है। आंसर क्या हो जाएगी? Option D. Option D is the correct answer. 1 quart is equals to क्या होती है? 1000 ml होती है। और 1 पिंट बोलता तो क्या बोलते? 500 ml। 1 pint कहते हैं 500 ml को। 500 ml को क्या कहते हैं? 1 पिंट कहते हैं। वो क्वार्ट क्या है? 1000 ml। Option D is the correct. Next question देखते हैं। The ideal requirement for packaging is, ideal requirement for packaging is, packaging के आइडियल रिक्वायरमेंट क्या है?
टॉक्सिक, क्या आइडियल पैकेजिंग में टॉक्सिक होना चाहिए? FDA approved, reactive with the product, reactive with the product या फिर कॉज ऑफ प्रोडक्ट डिग्रेडेशन। क्या हो जाएगी? आइडियल रिक्वायरमेंट पैकेजिंग के लिए क्या होगी? टॉक्सिक होगी क्या? कोई अगर कंटेनर वगैरह टॉक्सिक होती है क्या उसमें हम डालेंगे? नहीं डालेंगे ना। FDA approve, Food and Drug Administration approve, yes ये हो सकती है। रिएक्टिव विद the product, अगर वो कंटेनर प्रोडक्ट के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या ये चलेगा? क्या ये आइडियल है? नहीं। फिर cause of product degradation, degrade हो जाएगा अगर प्रोडक्ट के साथ मिलके प्रोडक्ट डिग्रेड हो जाएगा तो क्या ये आइडियल है? नहीं। आंसर क्या हो जाएगा? Option B, FDA approved is the correct answer. FDA approved is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following should be written on top of the prescription? इनमें से आपको बताना है प्रेस्क्रिप्शन के टॉप में क्या लिखते हैं। सिक, क्या बीमारी के बारे में लिखते हैं, patient's name, patient's father name या फिर पेशेंट एड्रेस। क्या लिखते हैं टॉप में? क्या लिखते हैं? पहले पेशेंट प्रेस्क्रिप्शन के टॉप में क्या लिखा जाता है? डेट लिखा जाता है, है ना, डेट लिखा जाता है। उसके बाद इसमें क्या लिखा जाता है? डेट लिखा जाता है। फिर पेशेंट का नेम आती है, एज आती है, फिर एड्रेस आती है, लेकिन फादर्स नेम है क्या? नहीं है। तो पहले क्या आ जाएगा? पेशेंट्स नेम आ जाएगा। Option B is the correct answer. Option B is the correct answer. ये एक बार प्रेस्क्रिप्शन के पार्ट्स देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, डेट है, फिर आपकी नेम आती है, एज आती है, वेट आती है, फिर RX superscription आती है। RX में सुपरक्रिप्शन में RX आती है। ये क्वेश्चन पूछता है सुपरक्रिप्शन में क्या आती है? RX आती है। फिर इंस्क्रिप्शन में जो आपका मेडिसिन वगैरह लिखा जाता है उसको वो आती है। फिर सब्सक्रिप्शन में क्या आती है? वो pharmacist की डायरेक्शंस आती है। सिग्नेचर में क्या आती है? पेशेंट की जो पेशेंट का डायरेक्शन कैसे है, पेशेंट ले मेडिसिन कैसे ले, वो आती है आपका सिग्नेचर में। एंड सिग्नेचर, उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर एंड सील, जो प्रिस्क्राइबर है उनकी रजिस्ट्रेशन नंबर एंड सील, उनके सिग्नेचर। इसमें यहाँ पे भी सिग्नेचर के बाद आपका रिन्यूअल भी आती है। अगर रिन्यूअल के बारे में पूछेगा तो क्या सिग्नेचर के बाद आती है। रिफिल मेडिसिन या फिर कोई मेडिसिन को इधर लिख के देता है प्रिस्क्राइबर। तो याद रखना है सुपरक्रिप्शन में RX होती है। ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा है, इम्पोर्टेंट है। इंस्क्रिप्शन में प्रिस्क्रिप्शन की जो प्रेस्क्रिप्शन का जो मेडिसिन वगैरह रहती है वो इंस्क्रिप्शन में आ जाएगी। सब्सक्रिप्शन में वो pharmacist के लिए डायरेक्शन दिया रहता है। सिग्नेचर में आपकी पेशेंट के लिए डायरेक्शन रहती है और फिर signature and registration number and seal and sign. ये है प्रिस्क्रिप्शन के पार्ट। इसको एक बार देखना, आपका आंसर बन जाएगा। तो इस यहाँ पे तो डेट नहीं है तो पेशेंट नेम हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Yes, the parts of prescription containing direction to the pharmacist for preparing the prescription and dispensing them is known as. कौन सी पार्ट में pharmacist के डायरेक्शन रहती है? आप ये अभी हमने देखा है कौन सी पार्ट में डायरेक्शन रहती है, सुपरस्क्रिप्शन, रिफिलिंग, सब्सक्रिप्शन या फिर सिग्नेचर। किस में रहती है pharmacist के डायरेक्शन, किस में रहती है pharmacist के डायरेक्शन? यस, सब्सक्रिप्शन में रहती है। सब्सक्रिप्शन में क्या रहती है? pharmacist के डायरेक्शन रहती है। सुपरक्रिप्शन में क्या होती है? आरएक्स होती है। रिफिलिंग जो सिग्नेचर के बाद में आती है रिफिलिंग। सिग्नेचर क्या है? ये आपका पेशेंट का डायरेक्शन होती है, पेशेंट को कैसे दवाई लेना है उसके डायरेक्शन इसमें लिखा जाता है। और सब्सक्रिप्शन क्या है? pharmacist को डायरेक्शन दिया जाता है कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे डिस्पेंस करना है, है ना। सब्सक्रिप्शन हो जाएगी correct answer, option C is the correct answer. एक बार देखना आपको याद आ जाएगा। और इससे क्वेश्चन बनती है। इंस्क्रिप्शन में क्या रहती है? इंस्क्रिप्शन में मेडिसिन वगैरह लिख के देते हैं, क्या क्या मेडिसिन चाहिए, सभी मेडिसिन के नाम रहती है इंस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Plastic containers are generally made from the following material. Plastic container किससे बनाया जाता है? इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। पॉलीइथाइलिन, पॉलीप्रोपाइलिन या फिर पॉलीस्टाइरीन या फिर all of the above. Plastic container किससे made up of? Polyethylene, polypropylene, polystyrene या फिर all of the above. Answer क्या है? Plastic containers are generally made from polyethylene, polypropylene, polystyrene. All of the above is the correct answer. Option D is the correct answer. All of the above is the correct answer. Next question देखेंगे। What is the primary purpose of tablet disintegrated in pharmaceutical formulation?
प्राइमरी पर्पस क्या है टेबलेट डिसइंटीग्रेटेंट की? Colour enhancement, flavour masking, binder या फिर facilitate tablet breakup in the gastrointestinal tract. Disintegrant क्या होती है? प्राइमरी पर्पस क्या है डिसइंटीग्रेंट का? कलर एनहेंसमेंट, क्या कलर एनहेंसमेंट है? फ्लेवर मार्क्सिंग, फ्लेवर को मार्क्स करना है, या फिर बाइंडिंग के लिए, या फिर facilitate tablet breakup in the gastrointestinal tract. क्या होगी correct answer? Primary purpose of tablet disintegrant. Primary purpose क्या होती है? Facilitate tablet breakup in the GIT, gastrointestinal tract. Primary purpose क्या है? Tablet breakup into GIT. Colour enhancement नहीं, फ्लेवर मार्क्सिंग भी नहीं, बाइंड भी नहीं, डिसइंटीग्रेंट का काम नहीं है। क्या है? Breakup in the gastrointestinal tract. Next question देखेंगे। Which of the following is a function of a pharmaceutical emulsifying agent? इनमें से आपको इमल्सिफाइंग एजेंट की फंक्शन बताना है। कलर स्टेबिलाईजेशन, इमल्सिफाइंग एजेंट क्या करती है? कलर स्टेबिलाईजेशन करती है क्या? फ्लेवर एनहेंसमेंट, क्या फ्लेवर एनहेंस करती है? या फिर promotion of drugs solubility, drugs solubility में आती है, या फिर stabilization of oil in water और वाटर इन ऑयल सिस्टम। क्या होगी correct answer? Pharmaceutical emulsifying agent. Emulsifying क्या होती है? Emulsify doses biphasic liquid dosage form होती है ना, तो इसमें आपको फंक्शन बताना है, इमल्सिफाइंग एजेंट का फंक्शन बताना है। Stabilization of oil in water, water in oil system, क्या होगी correct answer? Yes, option D is the correct answer. Oil in water और water in oil systems, D is the correct answer. Emulsifying agent colour stabilize करती है, नहीं करती है। फ्लेवर एनहेंस करती है, नहीं करती है। प्रमोशन ऑफ ड्रग्स सोल्यूबिलिटी नहीं। आंसर क्या है? Stabilization of oil in water और water in oil. Next question देखेंगे। What is the purpose of the enteric coating in pharmaceutical tablet? Enteric coating pharmaceutical tablet में किस काम में आती है? Enhance tablet hardness, improve tablet disintegration, protect the drug from gastric acidity या फिर इंक्रीज टैबलेट शेल्फ लाइफ। क्या होगी करेक्ट आंसर? एंटेरिक कोटेड क्या करती है? अगर आप टेबलेट के बारे में पढ़ना चाहते हो तो टेबलेट की एक वीडियो बना के रखा हुआ है, दो पार्ट है। वैसे टेबलेट टेबलेट और कैप्सूल के अलग अलग वीडियो दिया हुआ है, MCQ, important MCQ रखा है, अगर आप चाहे तो जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट बना हुआ है Pharmaceutics का, इनकम्प्लीबिलिटी का, फिर प्रेस्क्रिप्शन का अलग अलग प्लेलिस्ट में रखा हुआ है वीडियो, अगर आप चाहे तो देख सकते हैं। एंटेरिक कोटिंग फार्मास्यूटिकल में किस लिए दिया जाता है, पर्पस क्या है? एनहेंसिंग टेबलेट हार्डनेस नहीं, इम्प्रूव टेबलेट डिसइंटीग्रेशन नहीं, protect drug from gastric acidity क्या ये है, इंक्रीज शेल्फ लाइफ नहीं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये क्या करती है, गैस्ट्रिक एसिडिटी से बचने के लिए हम क्या करते हैं, एंटेरिक कोटेड टेबलेट देते हैं जो स्टमक में डिसइंटीग्रेट ना हो के क्या किस में हो, इंस्टेंट इंटेस्टाइन में हो, है ना, इंटेस्टाइन में हो, इसलिए हम क्या करते हैं, एंटेरिक कोटेड कोटिंग करते हैं। तो पर्पस क्या है, protect the drug from gastric acidity. Option C is the correct answer. Next question देखेंगे, ये है आज की लास्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ऐसे करके हम 3000 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो ये क्या है, what is the main function of humectant in pharmaceutical formulation. Humectant का काम को क्या होती है फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन में? ह्यूमेक्टेंट का काम क्या है, इम्प्रूव टेबलेट हार्डनेस, क्या इम्प्रूव है, improved tablet hardness test, enhance drug dissolution, prevent microbial contamination, retain moisture in the product. क्या होगी correct answer? What is the main function of humectant? Humectant का काम क्या है? इम्प्रूव टेबलेट हार्डनेस नहीं, ह्यूमेक्टेंट का काम ये नहीं है, एनहेंस ड्रग डिसोल्यूशन नहीं है, प्रिवेंट माइक्रोबियल कंटामिनेशन नो, फिर प्रिजर्वेटिव दिया जाता है माइक्रोबियल कंटामिनेशन के लिए, retain moisture in the product. Yes, humectant का फंक्शन क्या है, ये मॉइस्चर कंटेंट को रिटेन करती है, retain moisture in the product, moisture content को रिटेन करती है। Option D is the correct answer, option D is the correct answer. दोस्तों आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे या फिर क्वेश्चन कुछ भी अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। अच्छे से एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए। Best of luck. Next video में फिर मिलते हैं। Thank you.